नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं डॉक्टर अजीत देव आप सभी का पवन वाघ एकेडमी में हार्दिक स्वागत करता हूं। विद्यार्थी मित्रों, आ, हम हिंदी के जो कुछ पाठ हैं, हमारे बहुत सारे पाठ यहाँ पर हो रहे हैं और आज हम एक गद्य पाठ देखने वाले हैं जो यात्रा वृत्तांत के नाम से भी प्रसिद्ध है। ठीक है, हिंदी साहित्य में लेखन के जो अलग-अलग प्रकार होते हैं, गद्य और पद्य, इन दो भागों में तो वो विभाजित है, लेकिन ये जो गद्य है, ये गद्य लिखने की जो पद्धति है या गद्य लेखन के जो अलग-अलग विभाग है, आ, वो कई सारे हैं, जिसमें कथा होती है, जिसमें निबंध होते हैं, जिसमें आत्मकथा होती है, जिसमें व्यक्ति वर्णन होता है, यात्रा वर्णन होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो यात्रा वर्णन है, डायरी लेखन, ये भी एक हिंदी साहित्य का गद्य का एक प्रकार है। तो आज जो हम पाठ देखने वाले हैं, गोवा जैसे मैंने देखा, ये विनय शर्मा द्वारा लिखित एक यात्रा वृत्तांत है। ठीक है, जहां कभी हम यात्रा पर जाते हैं तो यात्रा इस शब्द का जो अर्थ होता है, मराठी में में भी किसी धार्मिक स्थल को दर्शन के लिए जब हम जाते हैं तो उसे यात्रा कहते हैं, लेकिन हिंदी में यात्रा इस शब्द का अर्थ जो मे बी ट्रैवलिंग आप करते हो, किसी स्पॉट को जब आप विजिट करते हो तो वो भी यात्रा इस नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर विनय शर्मा, इन्होंने गोवा, ये जो एक टूरिस्ट प्लेस है, ठीक है, एक बहुत ही सुंदर ऐसी जगह भारत की है, जहां पर बहुत बड़ा समुद्र का किनारा है जिसे बीच कहे जाते हैं। तो ऐसा गोवा इनको किस प्रकार लगा, इसका वर्णन किया है। तो यात्रा वृत्तांत का सबसे विशेष ये होता है कि यहाँ पर लेखक जो कुछ लिखते हैं वे मानो पाठकों के, पाठक यानी कौन? पाठक यानी जो पाठ पढ़ते हैं उनको पाठक कहा जाता है। तो जो कुछ पाठ पढ़ते हैं ऐसे पाठकों के आंखों के सामने मानो गोवा आता है। तो सबसे सुंदर यात्रा वृत्तांत तो वो माना जाता है कि जहां पर पाठकों के सामने वो पाठ्य का अंश लेखक या कवि लाने में समर्थ हो। ठीक है, तो यहाँ पर विनय शर्मा इनके द्वारा लिखित ये पाठ जो है आज हम देखने वाले। आइए इस पाठ को हम आरंभ करते हैं। इनका परिचय हम सबसे पहले लेते हैं। 1973 में इनका जन्म मध्य प्रदेश के उज्जैन इस जगह पर हुआ है। विनय शर्मा का अधिकांश लेखन उनके अनुभवों पर आधारित है। देखो, अनुभवों वो पर अनुस्वार है क्योंकि वो बहुवचन है, अनुभव एक वचन और अनुभवों का ये बहुवचन है। तो इनका जो अधिकांश लेखन है, अधिकांश का अर्थ होता है ज्यादा से ज्यादा, तो ये अधिकांश लेखन उनके अनुभवों पर आधारित है।
रहा है। आपकी रचनाएं पत्र पत्रिकाओं में नियमित छपती रहती है। यात्रा वृत्तांत आपकी पसंदीदा विधा है। विधा यानी प्रकार, तो यात्रा वृत्तांत लिखना इनकी पसंदीदा विधा रही है। साथ ही आपने व्यंग्य और ललित निबंध भी लिखे हैं। तो व्यंग्य और ललित निबंध अलग अलग विषयों पर जो शॉर्ट में निबंध लिखे जाते हैं, तो ऐसे निबंध भी इन्होंने लिखे हैं। इनकी और जो कृतियां है वो है आनंद का उद्गम, अमरकंटक, ये ललित निबंध है। चित्र की परीक्षा, ये व्यंग्य है। अमरनाथ यात्रा, प्रकृति के बीच, कोयम्बतूर में कुछ दिन, ये यात्रा वृत्तांत जो है वो आदि दिए गए हैं। इस गद्य के संबंधी जानकारी इस प्रकार है कि प्रस्तुत यात्रा वर्णन के माध्यम से लेखक ने गोवा के सुंदर समुद्री किनारों, वहां की जीवन शैली, व्यवहार आदि का बड़ा ही मनोरम वर्णन किया है। देखो यहाँ पर वहां ये शब्द जो है ना, हा पर अनुनासिक की मात्रा है, ठीक है। तो अनुस्वार अनुनासिक बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं हिंदी में। तो यहाँ पर लेखक के बारे में बताया गया है कि इन्होंने गोवा का जो वर्णन है ये बहुत ही मनोरम पद्धति से किया है। मनोरम का अर्थ होता है मन को भाने वाले, मन को छाने वाले, ठीक है। तो ऐसे मनोरम पद्धति से यहाँ पर आ, जो है गोवा का वर्णन किया गया है। आगे देखिए, गोवा यह नाम सुनते ही सभी का मन तरंगित हो उठता है, और हो भी क्यों ना, यहाँ की प्रकृति, आबो हवा और जीवन शैली का आकर्षण ही ऐसा है कि पर्यटक खुद ब खुद यहाँ खींचे चले आते हैं। तो कहते हैं गोवा ये शब्द जब उच्चारित होता है तो हर किसी के मन में तरंग उठती है। तरंग का अर्थ होता है मे बी यादें, मे बी एक आनंद की लहर, ठीक है, मे बी वहां जाने की उत्सुकता। ये ये सारी बातें जो है मानव के मन को दोलित करते हैं, यानी तरंगित करते हैं। और वो कहते हैं क्यों ना हो, क्योंकि ये जगह इतनी खूबसूरत है कि हर कोई वहां खींचा चला जाता है, ठीक है। उसकी जो आबो हवा है, आबो हवा शब्द का मूल अर्थ है जलवायु। अब जलवायु यानी क्या, वातावरण। तो वहां का जो वातावरण है, ये वातावरण ही ऐसा है कि किसी भी व्यक्ति को आकर्षित करने की क्षमता यहाँ की जलवायु में है। आगे देखिए, देश के एक कोने में स्थित होने के बावजूद यह छोटा सा राज्य प्रत्येक पर्यटक के दिल की धड़कन है। यही कारण है कि मैं भी अपने परिवार के साथ इंदौर से गोवा जा पहुंचा। खंडवा से मेरे साड़ू साहब भी सपरिवार हमारे साथ शामिल हो गए। और लेखक कहता है कि भारत के किसी भी कोने से लोग यहाँ पर आकर्षित होते हैं। ये भले ही राज्य बहुत छोटा है, लेकिन इसकी नैसर्गिक खूबसूरती ऐसी है कि यहाँ पर आने के लिए मानो लोग खींचे चले आते, तरसते हैं। और अपने साड़ू के साथ, ठीक है, लेखक जो है और अपने परिवार के साथ, यानी उनकी फैमिली जो है, उनका कुटुंब है, छोटे बच्चे हैं उनके साथ, उनकी बीबी है और साड़ू और, और साड़ू का परिवार है। तो ये सब खंडवा, ये मध्य प्रदेश का ही एक आ, बहुत ही प्रसिद्ध ऐसा शहर है। तो इनकी साड़ू खंडवा के साथ, यानी खंडवा शहर से उनके साथ जुड़ गए हैं। यहाँ पे लेखक इंदौर के रहने वाले हैं और यहाँ पर इंदौर से वो आ गए।
तेईस नवंबर को जब गोवा एक्सप्रेस मडगांव रुकी तो सुबह का उजास हो गया था। सुबह का उजास हो गया, सुबह हो गई थी। तो तेईस नवंबर गोवा एक्सप्रेस जो है ये मडगांव पहुँची। एक टैक्सी के हॉर्न ने मेरा ध्यान उसकी ओर खींचा और हम फटाफट उसमें बैठ गए। टैक्सी एक पतली सी सड़क पर दौड़ पड़ी। शीतल हवा के झोंकों से मन प्रसन्न हो गया और यात्रा की सारी थकान मिट गई। मैं सोचने लगा कि पर्यटन का भी अपना ही आनंद है। जब हम जीवन की कई सारी समस्याओं से जूझ रहे हो तो उनसे निजात पाने का सबसे अच्छा तरीका पर्यटन ही है। निजात पाने का अर्थ होता है छुटकारा पाना और उनसे दूर होना। तो वो कहते हैं कि जब वे गोवा में मडगांव यहाँ पर उस रेलवे स्टेशन से पर उतरे तो यहाँ पर एक टैक्सी के द्वारा वो जहाँ अपना इच्छित स्थल है, उनका जो होटल जहाँ पर वहाँ पर जाने लगे। और वो कहते कि ये गोवा की हवा इतनी शीतल और अच्छी थी कि मानो जो यात्रा के कारण जो थकावट हमें आई थी, मानो वो थकावट कहीं की कहीं दूर चली गई। और इसे लेकर कहते हैं कि जो आ, हम हमारे जीवन में जो तकलीफें होती है तो उन तकलीफों को दूर करने का एक बहुत ही अच्छा उपाय यानी यात्रा होता है। तो इसलिए भारत में सांस्कृतिक दृष्टि से यात्राओं का बहुत महत्व है। हम धार्मिक स्थलों को जाकर जो विजिट करते हैं, वहाँ पर जो जाकर दर्शन करते हैं, तो केवल देवताओं का दर्शन ये उद्देश्य है ऐसा नहीं, तो उसके साथ साथ यात्रा के कारण मानवीय मन प्रसन्न हो, ये भी बहुत बड़ा उद्देश्य उसके पीछे होता है। ठीक है, यात्रा के कारण धार्मिक स्थलों पर जो अर्थव्यवस्था होती है, ठीक है, तो ये अर्थव्यवस्था भी आगे बढ़ती है। तो यात्रा के कई सारे गुण जो है वो माने गए। तो लेखक कहता है कि एक पर्यटन का एक अगला ऐसा आनंद होता है और जो कुछ समस्या से हम जूझ रहे होते हैं तो उस समस्याओं को जो है कुछ पल के लिए हम भूल जाते हैं और एक अलग ऐसा आनंद हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। बदले हुए वातावरण के कारण मन तरोताजा हो जाता है तथा शरीर को कुछ समय के लिए विश्राम मिल जाता है। कुछ देर बाद हमारी टैक्सी मडगांव से पांच किलोमीटर दूर दक्षिण दक्षिण में स्थित कस्बा बेनालियम के एक रिसोर्ट में आकर रुक गई। यह रिसोर्ट हमने पहले ही बुक कर लिया था, इसलिए औपचारिक खाना पूर्ति कर हम आराम करने के इरादे से अपने अपने सूट में चले गए। खाना पूर्ति का अर्थ होता है जो कुछ औपचारिकता होती है, औपचारिकता फॉर्मेलिटीज। तो यहाँ पर लेखक कहता है कि जैसे ही हम टैक्सी से पांच किलोमीटर दूर ऐसे एक रिसोर्ट में पहुँचे तो एक्चुअली वो उन्होंने वहाँ पर जो कुछ सूट यानी जो रूम से ये बुक करके रखी थी, और लेखक कहता है कि ये सिर्फ औपचारिकता थी, हम वहाँ गए और वहाँ पर आराम करने के इरादा से अपने अपने सूट में चले गए। इससे पहले कि हम कमरों से बाहर निकले, मैं आपको गोवा की कुछ खास बातें बता दूं। दरअसल गोवा राज्य दो भागों में बटा हुआ है, दक्षिण गोवा तथा उत्तर गोवा। ये दोनों जिले, दक्षिण गोवा जिला और उत्तर गोवा जिला। इसके राजधानी पणजी मांडवी नदी के किनारे स्थित है। यह नदी काफी बड़ी है तथा वर्ष भर पानी से भरी रहती है। फिर भी समुद्री इलाका होने के कारण यहाँ मौसम में प्रायः उमस तथा हवा में नमी बनी रहती है। शरीर चिपचिपाता रहता है, लेकिन मुंबई जितना नहीं, क्योंकि यहाँ का क्षेत्र हरितिमा से भरपूर है और फिर भी धूप तो तीखी ही होती है। ठीक है, तो यहाँ पर जहां पर समुद्र होता है वहां पर आ, उस समुद्र के कारण लोगों को पसीना बहुत आता है। ठीक है, और इस पसीने के कारण धूप न भी हो, धूप के दिन न भी हो तो भी ये पसीना आता रहता है, क्योंकि हवा में आ, समुद्र का समुद्र से जो हवाएं आती है, समुद्र का पानी खारा होता है, आप सबको पता है। तो इस खारे पानी के कारण आंग में एक चिपचिपी जो है वो, वो आती है। ठीक है, आ, तो इसके कारण लेखक कहता है कि यहाँ जाने के बाद हमें ये महसूस हुआ कि यहाँ की हवा भी आ, उस नमक की बाष्प के कारण कुछ चिपचिपी है, लेकिन फिर भी वो मुंबई इतनी तीव्र नहीं है। मुंबई में आ, जो है ये गर्मी ज्यादा महसूस होती है, लेकिन गोवा में हरतिमा ज्यादा होने के कारण, हरतिमा मीन्स हरियाली, पेड़ पौधे जो है ये बहुत होने के कारण वो इतना वो महसूस नहीं होता है जितना जितनी तीव्रता से मुंबई में होता है। ठीक है, और यहाँ पर जो पणजी, ये गोवा की राजधानी है, और ये राजधानी जो एक नदी के किनारे बैठी बसी है, और इस नदी की विशेषता ये है कि साल भर उसे पानी रहता है। तो इस प्रकार जो पहला दर्शन गोवा का हुआ ये बहुत ही अच्छा है, ये बहुत ही सुंदर है। ठीक है, आगे देखते हैं। यूं तो गोवा अपने खूबसूरत सफेद रेतीलो तटों, महंगे होटलों तथा खास जीवन शैली के लिए जाना जाता है, लेकिन इन सब के बावजूद यह अपने में एक सांस्कृतिक विरासत भी समेटे हुए है। सांस्कृतिक विरासत का अर्थ होता है यहाँ पर एक अलग ऐसी संस्कृति है और यह संस्कृति विरासत में मिली, यानी पूर्वजों के पूर्वजों से मिली है और इन लोगों ने आज भी इस संस्कृति का जतन किया है। ये बहुत बड़ी बात है कि किसी भी संस्कृति का जो संवर्धन है आने वाली पीढ़ी करती है। पूर्व पीढ़ी ने उसे बनाया है और आने वाली पीढ़ी है वो संस्कृति को फॉलो करती है। तो ये गोवा की विशेषता है। आधुनिकता भी दिखाई देती है और उस आधुनिकता के साथ साथ जो सांस्कृतिक वहां का इतिहास है वो आज वर्तमान बनकर लोग उसे महसूस कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखिए।
यहाँ की शाम बड़ी अच्छी होती है, तो चलो इस शाम का आनंद लेने के लिए बेनालियम बीच की ओर चले। तो यहाँ पर लेखक हमें बेनालियम बीच की ओर ले चलता है। एक बेनालियम बीच यहाँ का एक बहुत ही प्रसिद्ध ऐसा बीच है। बीच यानी समुद्र किनारा, लेकिन ये समुद्र किनारा की एक समुद्र किनारे की एक विशेषता होती है। वहां पर रुकने के लिए, वहां पर खेलने के लिए कुछ जगह होती है। तो ये बीच यहाँ पे दो प्रकार के बताए गए हैं। एक जहाँ पर रेत फैली हुई है और बहुत सारी जगह वहां पर लोगों के लिए है, और कुछ बीच ऐसे हैं कि जहां पर पथरीले जो है वो बड़े बड़े चट्टान जो है वो भी दिखाई देते हैं। ठीक है, तो बेनालियम बीच किस प्रकार का है ये हम देखते हैं। तो लेखक जिस बेनालियम बीच की बात कर रहे हैं वो किस प्रकार का देखिए। आप भी चले क्योंकि बहुत ही खूबसूरत तथा शांत जगह है बेनालियम। दिन भर की थकान तथा उमस भरी गर्मी के बाद शाम को बीच पर जाना बड़ा अच्छा लग रहा था। रिसोर्ट से बीच की दूरी कोई एक किलोमीटर ही थी, लेकिन जल्दी जल्दी चलने के बाद भी यह दूरी तय हो तय हो ही नहीं पा रही थी। अरब सागर देखने का उत्साह बढ़ता ही जा रहा था। तभी अचानक लहरों की आवाज सुनाई दी जो किसी रणभेदी की तरह थी। हम सब दौड़ पड़े। सड़क पीछे छूट गई थी, इसलिए रेत पर तेजी से दौड़ना मुश्किल हो रहा था। फिर भी धसे हुए पैरों को पूरी ताकत से उठा उठाकर भाग रहे थे। खूबसूरत समुंदर देखते ही मैं उससे जाकर लिपट गया। इधर बच्चे रेत का घर बनाने में जुट गए। लहरें उनका घर गिरा देती तो वे दूसरी लहर आने के पहले फिर नया घर बनाने में जुट जाते। यह क्रम चलता रहा। मैंने इन बच्चों से सीखा कि जीवन में आशावाद हो तो कोई काम असंभव नहीं है। शाम गहराने पर हम किनारे पर बैठ गए, मानो एक लहर कह रही हो कि बनने के बाद मिटना ही नियति है, यह जीवन का सत्य भी है। देखो यहाँ पर पर्यटन के साथ साथ लेखक हमें जीवन का बहुत बड़ा सार जो है वो मानो सिखा रहा है। वो कहते हैं कि बेनालियम बीच देखने के लिए हम उत्सुक थे और मानो पहली बार लेखक समुद्र का किनारा जो है देख रहा था, ऐसी उत्सुकता यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो वो कहते हैं कि जैसे ही अरब सागर देखने के लिए हम आगे बढ़े और कानों में उस सागर की आवाज, लहरों की आवाज आ रही है, वो रणभेदी की तरह थी। ठीक है, रण यानी युद्ध का क्षेत्र, तो यहाँ युद्ध शुरू होने से पहले जो जो आवाज किया जाता है तो वो वाद्य जो है वो रणभेदी माना जाता है। तो यहाँ पे गगन भेदी, रणभेदी ऐसे अनेक शब्द आपको दिखाई देंगे। जो आवाज बहुत तीव्र होती है उसको रणभेदी कहा जाता है। तो लेखक कहते हैं कि समुद्र भले ही नहीं दिख रहा हो, लेकिन जो लहरों की आवाज आ रही है मानो किसी रणभेदी की आवाज की तरह यहाँ पर देखा। और जब पहली बार उन्होंने समुद्र देखा समुद्र देखा तो वो बहुत ही ज्यादा उत्सुक, आनंदित हो गए। और वो कहते हैं कि ये लहरें जो है, ये लहरें देखती ही बनती थी। जो उनके साथ बच्चे थे, ये छोटे बच्चे तुरंत रेत के किले टीले बनाते वहां पर नजर आए थे और जो लहर आती उनका रेत का जो टीला है ये मोड़ देती। बच्चे फिर से लहर जाने के बाद उसको बनाते।
और लेखक जिंदगी की सीख मानो यहाँ पर हमें दे रहा है कि बनना और बिगड़ना, बनना और नष्ट होना ये नियति का नियम है और ये लहरें मानो ये नियम दोहरा रही है और हमें सीख दे रही है। ठीक है, आगे किस प्रकार लेखक गोवा का अनुभव करते हैं ये हम देखते हैं। यहाँ एक मजेदार दृश्य भी देखने को मिला। लहरों की आवाज के बीच पक्षियों की टिन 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 की आवाज भी आपका ध्यान अपनी ओर खींच लेती है। दरअसल ये पक्षी लहरों के साथ बहकर आई मछलियों का शिकार करने के लिए किनारे पर ही मंडराते रहते हैं, लेकिन जब तेज हवा के कारण एक ही दिशा में सीधे नहीं उड़ पाते तो सुस्ताने के लिए किनारे पर बैठ जाते हैं। यहाँ बैठे कुत्तों को इसी बात का इंतजार रहता है। मौका मिलते ही वे इन पर झपट पड़ते हैं, लेकिन बेचारे कुत्तों को सफलता कम ही मिल पाती है। पक्षियों का बैठना, कुत्तों का दौड़ना और पक्षियों का टीन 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 कर उड़ जाना, यह दृश्य सैलानियों का अच्छा मनोरंजन करता है। इधर सूर्य इधर जैसे ही सूर्य देवता ने विदा ली, वैसे ही चंद्रमा की चांदनी में नहाकर समुद्र का नया ही चेहरा नजर आ, आने लगा। अब समुद्र स्याह और भयावह दिखने लगा। ठीक है, अब लेखक दिन का नजारा किस प्रकार होते हैं ये बताकर आपको समुद्र का जो जो किनारा है उसमें शाम और रात का नजारा कैसा है ये भी मानो आपके सामने वो कह रहे हैं, बता रहे हैं। और वो कहते हैं कि जब हम इस बीच पर गए तो हमने देखा कि बहुत सारे पक्षी जो है समुद्र के तल पर जो मछलियां आती है उनको खाने के लिए प्रयत्न करते हैं और उन पक्षियों को खाने का प्रयत्न वहां पर जो कुत्ते हैं वो कर रहे हैं। तो कुत्तों को आ, सफलता बार बार नहीं मिलती, एक आध बार ही कोई कुत्ता सफल होता है, लेकिन उनका उन कुत्तों का पक्षियों को पकड़ने का जो प्रयत्न है ये देखने लायक होता है। और यहाँ पर जो लोग जमा होते हैं उनका वो काफी हद से मनोरंजन करता है, ऐसे वो कहते हैं। तो सूर्य का जो प्रकाश होता है उस प्रकाश में दिखने वाला समुद्र, और जब रात की गहराई बढ़ती है तो रात के कालोख में भले ही चंद्रमा से समुद्र का सौंदर्य और बढ़ता है, लेकिन जैसे ही आ, यहाँ का अंधेरा बढ़ता है तो उसको स्याह कहा गया है। स्याह यानी अंधेरा तीव्र होना, काले रंग का अंधेरा जो है ये तीव्र होना, तो यह इस कारण ये समुद्र जो है ये बहुत भयावह मानो नजर आता है। ठीक है, आप अगर देखोगे कि किसी भी नदी के किनारे या समुद्र के किनारे आगे बहुत जगह होती है तो अंधेरा जो है, घने घने अंधेरा जो है वो दिखाई देता है, बहुत तीव्रता से वो अंधेरा दिखाई देता है और केवल आवाजें आती है, दिखता तो कुछ नहीं लेकिन आवाजें आती है, और इस कारण वो बहुत ज्यादा भयावह जो है वे महसूस होता है। और यही अनुभव लेखक ने यहाँ पर किया है। आगे देखिए, अगले दिन हमने बस से गोवा घूमने की योजना बनाई। जैसे घूमने फिरने के लिए यहाँ बाइक आदि किराए पर मिल जाती है, और उन पर ही घूमने का मजा भी आता है, लेकिन बच्चों के कारण हमने बस से जाना मुनासिब समझा। मुनासिब यानी योग्य। तो यहाँ पर उनके साथ छोटे छोटे बच्चे थे और इसी कारण भले ही वहां पर किराए की माइक बाइक जो है वो मिलती है, लेकिन वो बाइक को प्रेफर न करते, वो बाइक को न लेते हुए उन्होंने बस से यात्रा करना काफी सुलभ और योग्य समझा। आगे देखिए, यहाँ सी फूड की अधिकता होने के कारण शाकाहार पर्यटकों को सुस्वादु भोजन की समस्या से भी दो चार होना पड़ता है। दो चार होना मीन्स प्राप्त न होना। तो यहाँ पे समुद्री किनारा है तो सी फूड यानी समुद्र में मिलने वाले जो कुछ पदार्थ है, पदार्थ है ना, मछलियां और अन्य बातें जो है, तो यही यहाँ पर ज्यादा मिलती है। और शाकाहार जो है, स्वादु शाकाहार मीन्स स्वादिष्ट भोजन शाकाहारी, तो ये मिलना यहाँ पर बहुत मुश्किल है और मिलता भी है तो बहुत महंगा मिलता है। कैसे देखो, दो चार होना पड़ता है मीन्स उससे दूर होना पड़ता है। काफी भटकने के बाद अच्छा भोजन मिल गया तो सम, समझो किस्मत और जेब तो ढीली हो ही गई। यह समस्या हमें पहले से पता थी, इसलिए हम अपने रिसोर्ट के सूट में उपलब्ध किचन में ही भोजन करते थे। तो यहाँ पे लेखक पूरी तैयारी के साथ यहाँ पर गया है। आ, उसे गोवा में क्या क्या है, किस प्रकार रहना पड़ता है, इसकी जानकारी वो लेकर रखे थे और इसलिए कहते हैं कि यहाँ पर शाकाहारी भोजन मिलना बहुत मुश्किल है और इसीलिए हमने हमारे रिसोर्ट में जो कुछ किचन हमें मिला था उस किचन में ही हम भोजन जो है ये पकाते थे और हमारी भोजन की समस्या हल हो गई थी। ठीक है, तो ये इसको पूर्व तैयारी कहते हैं। जी, जो भी यात्रा हम करते हैं उस यात्रा का प्री प्लान अगर हम करते हैं तो यात्रा में मुश्किल नहीं आती। यह हमारे लिए बहुत बड़ी सीख है। ये पाठ केवल गोवा का वर्णन नहीं कर रहा है, केवल यात्रा वृत्तांत नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे बहुत बड़ी सीख भी दे रहा है कि किस प्रकार यात्रा के जाने से पहले, यात्रा को जाने से पहले हमें तैयारियां करनी चाहिए। तो जहां कभी हम यात्रा को जा रहे हैं उसकी पूर्व जानकारी लेना बहुत जरूरी है। वहां पर क्या क्या समस्या आ सकती है ये देखना जरूरी है। उन समस्याओं पर क्या हल हम कर कर रख सकते हैं और वहां जाने के बाद कैसे हम उन समस्याओं पर जीत पा सकते हैं, ये सारी प्लानिंग लेखक पहले कर चुके हैं। ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आगे देखिए, सबसे पहले हम अंजुना बीच पहुंचे। अंजुना नाम का एक बीच है जो बहुत प्रसिद्ध है। गोवा में छोटे बड़े करीब 40 बीच है, लेकिन प्रमुख 7 या 8 ही है। अंजुना बीच नीले पानी वाला पथरीला बहुत ही खूबसूरत है। देखो, दो प्रकार बीच के मैंने बताए थे, जहां पर एक प्रकार में रेत फैली है और दूसरा बीच जो है जहां पर पत्थर और थोड़े बहुत चट्टान जो है वो होती है। इसके एक और लंबी सी पहाड़ी है जहां से बीच का मनोरम दृश्य देखा जा सकता है। समुद्र तक जाने के लिए थोड़ा नीचे उतरना पड़ता है। नीला पानी काले पत्थरों पर पछाड़ खाता रहता है। पानी ने काट काट कर इन पत्थरों में कई छेद कर दिए हैं, जिससे ये पत्थर कमजोर भी हो गए हैं। साथ ही समुद्र के काफी पीछे हट जाने से कई पत्थरों के बीच में पानी भर गया है। इससे वहां कई ने अपना घर बना लिया है।
फिसलने का डर हमेशा लगा रहता है, लेकिन संघर्षों में ही जीवन है, इसलिए यहाँ घूमने का भी एक अपना अलग आनंद है। यहाँ युवाओं का दल तो अपनी मस्ती में डूब डूबा रहता है, लेकिन युवाओं का डर, युवाओं का जो ग्रुप होता है उसको युवाओं का दल कहा गया है। दल यानी ग्रुप या समूह। लेकिन परिवार के साथ आए पर्यटकों का ध्यान अपने बच्चों को खतरों से सावधान रहने के, के दिशा निर्देश देने में ही लगा रहता है। मैंने देखा कि समुद्र किनारा होते हुए भी बेनालियम बीच तथा अंजुना बीच का अपना अपना सौंदर्य है। बेनालियम बीच रेतीला तथा उथला है। यह मछुआरों मछुआरों यह मछुआरों की पहली पसंद है। यह सुबह सुबह बड़ी मात्रा में मछलियां पकड़ी जाती है, लेकिन मजे की बात यह है कि इतनी सारी मछलियां स्थानीय बाजारों में ही बेची जाती है। इनका निर्यात बिल्कुल भी नहीं होता है। इसके विपरीत अंजुना बीच गहरा और नीले पानी वाला है। यह बॉलीवुड यह बॉलीवुड की पहली पसंद है। यहाँ कई हिट फिल्मों की शूटिंग हुई है। दोनों बीच व्यावसायिक है, पर मूल अंतर व्यावसायिक की प्रकृति का है। इसके बाद हम लोग दिन भर पणजी शहर देखते रहे। तो यहाँ पर लेखक कहता है कि जो दो बीच उन्होंने देखे हैं, इसमें सर्वप्रथम जो बात कहते हैं वो अंजुना बीच की, ठीक है, और दूसरा बीच जो है वो बेनालिया बेनालियम बीच जो है वो कहा गया है। तो इन दोनों की अलग अलग खूबसूरती है, ठीक है। एक बीच जो है ये बिल्कुल रेत का किनारा जिसको है ऐसा फैला हुआ फैला हुआ है, ये व्यावसायिक बीच भी माना जाता है। यहाँ पर मछलियां भी जो है मछुआरे पकड़ते हैं और स्थानीय बाजार में, यानी जो प्रॉपर वहाँ का जो लोकल बाजार है वहाँ वही वो बेची जाती है। यानी वहाँ सी फूड महत्वपूर्ण होने के कारण इनकी निर्यात करना, निर्यात एक्सपोर्ट करना, तो ये पॉसिबल नहीं होता है, संभव नहीं होता है। ये कहते हुए लेखक कहते हैं कि जो दूसरा बीच है बेनालियम, तो ये बीच जो है ये सौंदर्य से भरा हुआ है। यहाँ पर छोटी छोटी पहाड़ियां है और पत्थर है और यहाँ के यहाँ का जो पानी है गहरा है और नीला है। तो बॉलीवुड की ये सबसे अच्छी पसंदीदा जगह है क्योंकि कई हिट फिल्मों की शूटिंग यहाँ पर हुई है। तो संपूर्ण रूप से लेखक यहाँ पर इस बीच का वर्णन इस प्रकार कर रहा है कि मानो हमारे आंखों के सामने उस बीच का सौंदर्य आ रहा है। जो लोग गोवा गए हैं शायद उनको वो पुरानी यादें ताजा हो गई होगी, और जो नहीं गए हैं उनके आंखों के सामने ये दृश्य लेखक निर्माण कर रहे हैं और हमारे अंदर उत्सुकता निर्माण कर रहे हैं कि आप भी जरूर जाइएगा, ठीक है। जरूर हम एक दिन गोवा, गोवा सब लोग मिलके जाने की कोशिश करेंगे। देखिए आगे, घूम फिर कर शाम को हम कलिंगवुड बीच पर पहुंचे। यह काफी रेतीला तथा गोवा का सबसे लंबा बीच है जो तीन चार किलोमीटर तक फैला है। यहाँ पर्यटक बड़ी संख्या में आते हैं। यही कारण है कि यह स्थानीय लोगों के व्यवसाय का केंद्र भी है। यहाँ कई प्रकार के वाटर स्पोर्ट्स होते हैं जिनमें कुछ तो हैरत अंगेज है। हैरत अंगेज मीन्स आश्चर्यचकित जो है वो हमें करने वाले, जिन्हें देखने में ही आनंद आता है।
आप भी अपनी रुचि के अनुसार हाथ आजमा सकते हैं। मैंने कई खेलों में हिस्सा लिया, लेकिन सबसे अधिक रोमांच पैराग्लाइडिंग में ही आया। काफी ऊंचाई से अथवा जलराशि को देखना जितना विस्मयकारी है उतना भयावह भी। दूर दूर तक पानी ही पानी, तेज हवा और रस्सियों से हवा में लटके हम हम यानी मैं और मेरी पत्नी, दोनों डर भी रहे थे और खुश भी हो रहे थे। इस डर इस बात का कि छूट जाए, छूट गए तो समझो गए, और खुशी इस बात की कि ऐसा रोमांचक दृश्य पहली बार देखा। सचमुच अद्भुत। तो सचमुच अद्भुत है ऐसा लेखक कह रहे हैं, क्योंकि पैरा यहाँ पे जो बीच है, ये बीच पैराग्लाइडिंग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। ये संपूर्ण रूप से तीन से चार किलोमीटर में फैला हुआ बहुत विशाल और विस्तृत ऐसा बीच है और इसीलिए स्थानीय लोगों का व्यावसायिक केंद्र है। और अलग अलग प्रकार के जो खेल है यहाँ पर पानी के माध्यम से खेले जाते हैं। और लेखक कहता है कि मैंने जो खेल खेला है ये बहुत ही रोमांचकारी है और उनकी पत्नी इनके साथ है। और ऐसे समय में वो कहते हैं कि ये रोमांचकारी भी है, आश्चर्यकारक भी है और आनंददेय है, उसके साथ साथ कुछ डर भी इस खेल में होता है। इसी को थ्रिल कहते हैं, इसी को जिंदगी कहते हैं। और ये वो पल होते हैं कि अपने लोगों के साथ इन पलों के माध्यम से हम लोग एक अच्छा और अगला आनंद जो है वो लेते हैं। हम पाठ के अंतिम चरण में है, देखिए लेखक क्या कह रहे हैं। हम यहाँ चार छह दिन रहे, लेकिन हमारी एक ही दिनचर्या रही। सुबह जल्दी उठना, फटाफट नाश्ता करना और दिन भर घूम फिर कर थक कर शाम को रिसोर्ट आकर थकान मिटाने के लिए पुल में तैरना। एक दिन कोलवा बीच पर हमने बोटिंग का भी आनंद लिया। यहाँ हमने डॉल्फिन मछलियां देखी, हालांकि ये छोटी थी पर बच्चों ने अच्छा आनंद लिया। इस दौरान यहाँ नवरात्रि तथा दशहरा पर्व मनाने का सौभाग्य भी प्राप्त हुआ। उत्तर भारत में जिस तरह हर घर तथा गली मोहल्ले में मां दुर्गा की घट स्थापना कर तथा लड़कियों द्वारा गरबा कर पर्व मनाया जाता है, ऐसा ही यहाँ भी होता है। रावण का पुतला कहीं भी नहीं जलाया जाता है। सुबह से लोग अपने आ, सुबह से लोग अपने वाहनों की सफाई कर उनकी पूजा करते हैं और शाम को भगवान की एक पालकी मंदिर ले जाई जाती है। इसके बाद एक पेड़ विशेष एक पेड़ विशेष की पत्तियां तोड़कर लोग एक दूसरों को बधाई देकर बधाई देते हैं। सबकी अपनी अपनी संस्कृति परंपरा है। इतने कम दिनों में गोवा को पूरा देख समझ तो नहीं पाया, पर इतना जरूर समझ गया कि पश्चिमी फैशन और सभ्यता में रचा बसा होने के बावजूद यह भारतीय संस्कृति को पूरी तरह से आत्मसात किए हुए है। पर्यटक फैशन के रंग में कुछ देर के लिए भले ही स्वयं को रंग कर चले जाते हैं, लेकिन स्थानीय लोग अपनी सांस्कृतिक परंपराएं की उंगली अब भी पकड़े हुए हैं। ये लास्ट पैराग्राफ जो ये बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, लेखक कहता है कि हमने दूसरे दिन जो है वो घूम फिर कर थकान मिटाकर हम दिन भर की जो थकान होती है वो मिटाने के लिए पुल में चले जाते हैं और तैरने का आनंद लेते हैं। तो वो कहते हैं कि नवरात्रि और दशहरे का जो पर्व है ये भी हमने यहाँ पर मनाया। और उत्तर भारत और दक्षिण भारत जो है इनमें फर्क होता है त्योहारों में, परंपराओं में, लेकिन ये कुछ भी रहे, भले ही परंपराएं अलग अलग रही, लेकिन जो सांस्कृतिक मान्यता है ये गोवा में अभी भी टिकी हुई है। ठीक है, क्योंकि गोवा पर परकीय लोगों का राज्य सबसे ज्यादा था। गोवा बहुत आखिर में भारत में समाविष्ट किया गया। स्वतंत्र गोवा जो है ये बहुत बाद में स्वतंत्र भारत में समाविष्ट किया गया, लेकिन ऐसा होते हुए भी यानी पश्चिमी संस्कृति या फैशन वहां पर होने के बावजूद भी यहाँ के लोगों ने मूल भारतीय संस्कृति की उंगली नहीं छोड़ी है। यानी मूल भारतीय संस्कृति को ये आज भी मानते हैं और उस अपनी पुरानी परंपराओं के साथ ये अपने दिन बिताते हैं। ठीक है, तो ये दशहरे का जो त्योहार है, इस त्योहार के दिन यहाँ पर मंदिर में एक पालकी निकलती है और एक विशिष्ट ऐसे पेड़ के पत्ते तोड़कर लोग एक दूसरे को देकर बधाई देते हैं। तो ये परंपरा लगभग कई जगह पर दिखाई देती है। तो इस प्रकार इस गोवा का वर्णन लेखक ने किया है जो बहुत ही खूबसूरत है। और ऐसे इस खूबसूरत गोवा का वर्णन करते हुए लेखक हमें यात्रा वृत्तांत तो सुनाते ही, लेकिन साथ साथ किस प्रकार यात्रा का आयोजन करें, नियोजन करें, ये भी बताते हैं। और अपनी संस्कृति के साथ हम कैसे जुड़े रहे, संस्कृति के साथ जुड़ने के कारण ही हम लोग अपना देश जो है उसकी जो खूबसूरती एक अलगता है ये ये बरकरार रख सकते हैं। तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष रूप से लेखक ने हमें संदेश दिया है कि भले ही आप कितने ही पश्चिमी देश के फैशन अपना ले, हमारी मूल भारतीय संस्कृति को आप कभी मिटने नहीं देंगे। तो ऐसा एक सुंदर पाठ आज हमने यहाँ पर देखा है। नए पाठ के साथ फिर एक बार पवन एकेडमी पर मिलते हैं। धन्यवाद।